गरीब अब मैं आपको अंकड़े देता हूँ और इनको आप अच्छी तरह सुनिए क्योंकि इससे आपको पूरा का पूरा हिंदुस्तान और आप से कैसे और कितनी चोरी हो रही है वो समझ आ जाएगी अब अच्छी तरह सुनिए देश को MLA और MP नहीं चलाते हैं है आप किसी भी बच्छे से पूछ लो रिटा क्या करना चाहते हो वह आपको कहेगा मैं IAS में जाना चाहता हूं मैं आये इसका अपसर बनना चाहता हूं सही अगलत हूं सही देश को आये सबसर चलाते हैं और हिंदुस्तान की सरकार को नब्बे आये सबसर चलाते हैं पूरा का पूरा बजट चो होता है पैसा होता है हिंदुस्तान का सोने की चिडिया पूरा पैसा जो आता है इसको ये उबे में से आधिवाजी कितने है," का ईदलित कितने और उबीसी कितने है? आगर हम कहते है नि में अगलकों कि भागिदारी कि अधिज्टों, पिछनों कि भागिदारी कि तो इन नब्य लोगों में से अभादी जितने अफसर हर्जात के वने चाहिए? है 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 अब मज़ेगी बात सुनिए है है नब्वे में से तीन अपसर पिछडी जात के हैं मतलब पिछणों की अबादी है पचास परसेंट मतलब कम से कम 45 होने चाहिए और हैं कितने तीन है अच्छा है अगर तीन अपसरों के हाथ में बड़े-बड़े मंतराले होते तो अलग बात है मगर यह जो तीन ओभी सी अपसर हैं एक कोने में बैठे रहते हैं कि इनका कि बजट पर कोई कंट्रोल नहीं कि अगर हिंदुस्तान की सरकार सो रुपए खर्श करती हैं तो पिछड़े अपसर पांच रुपए पर निर्ने लेते हैं तो नरेंद्र मोधी के यह जो शब्द है कि OBC सरकारी खुकले हैं और वह जाती जंगरना इसलिए नहीं कराना चाहते कि देश के OBC को पता लग जाए देश के युवाओं को पता लग जाए कि हमारी अवादी तो 50 परसेंट है अवादी 50 परसेंट और अपसर तीन नपे अपसर पुरा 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 बजट बाचते हैं राजस्तान को कितना पैसा मिलता है स्वास्त में कितना जाता है कि शिक्षा में कितना जाता है कि आर्मी में कितना जाता है यह 90 लोग तै करते दिल्ली में इसमें से तीन OBC कैसे अब यहां जो पिछड़े युवा है आपके दिल में थोड़ा गुसा आया होगा यह तो हमारा बेफ्कूप बना रहे हैं मगर ठेरिये क्योंकि मैं अदिवासी के बात करना चाहता हूं पिछड़े तीन अदिवासी भी तीन मगर फर्क क्या है जहां सो रुपय में से पिछड़े पांच रुपय का निर्ने लेते हैं सो रुपय में से हमारे अदिवासी भाई भेन दस पैसे का निर्ने लेते हैं दस पैसे का मतलब अगर हिंदुस्तान की सरकार सो रुपय खर्च करती हैं तो आदिवासी अपसर दस पैसे पर निर्ने लेते हैं मिए wakes you कि उनके स्कीम करता हूँ नरेंद्रमोदी के स्कीम की बात करता हूँ मैं भी मैं योज ना पसल बी मां योज नमेक आम expect वह रिखाझ़ा रूप को पैसा आता है से अधिवासी भाई दलिद्श भाई पिछड़े लोग गरीब जेनरल कास्ट के लोग एक लीटर पेट्रोल खरीते हैं, उतनी जी एस्टी देते हैं, जितनी अधानी देता है, अधानी अरब पती, मगर अगर अधानी एक लीटर पेट्रोल खरी दे, और हिंदुस्तान का सबसे गरीब यक्ति एक लीटर पेट्रोल खरी दे, तो जी एस्टी एक जैसी जाती है, आप शर्ट पहने हो सफेज शर्ट पहने हो अगर अधानी जी यह शर्ट करीदे और अगर आप यह शर्ट करीदो जी एस्टी एक जैसी जाएगी वह अरब पती है करे अजी एस्टी एक तो जी एस्टी पैसा आता है किसका पैसा है 50 परसेंट पिछणों का कaking तकरीबं 15 परसेंट दलितों का कि तकरीबं 12 करेंट बारा दिवाची ओक तो पटल भीणा योजना आपको समझा देता हूं कि फसल भीमा योजना में 35,000 करोड लगते हैं 20,000 करोड दिल्ली के सरकार देती है GST से 10,000 करोड स्टेट की सरकार देती है GST से 5,000 करोड हमारा किसान जो हमारी देश की रीड के अड़िय वो देता है 35,000 हो गए अब नरेंद्र मोदी की सरकार 35,000 करोड उठा के 16 कंपनियों के हाथ में पकड़ा देती है उस कंपनी में आपको एक OBC नहीं मिलेगा एक दलित नहीं मिलेगा एक आधिवासी नहीं मिलेगा तो आपके पैसे जेब से निकले 35,000 करोड रुपे 16 कंपनी के जेब में गए से अब आपके खेट में नुक्सान होता है ओला गिर आता है तुपान आ जाता है हमारे पिछडे आदिवासी दलित किसान गरीब जेनरल कास्ट के किसान फोन लगाते हैं कंपनी को कहते बहिया हमने पैसे द पूचलो किसानों से जब किसानों का खेट नश्ट होता है महीनों के लिए यह इमेल और टेलोफोन करते रहते हैं इनको पैसानी मिलता बहाने बनाते हैं तो 35,000 क्रोड रुपे आपके 16 कंपनी के हाथ में और जब आपको पैसे की जड़ाद पढ़ी तो कंपनी कहते हैं नह ऐख का खेट अ हैहाश भिघुल भी नहीं हूज लocide नहीं गिरा तुफानी नहीं और एक कभी आपने किसान को टीवी पर देखा है को है कभी आपने किसी मज़ूर को ठीवी पर देखां नहीं आपको शारू कंड देंगे अश्वरिया राइढ धिक जाएगी रिकेट मैच दिख जाएगा अन्नी दिखने वाला कि अधर मजदूर फसे हुए उत्राखंड में मजदूर फसे हुए उत्राखंड में जमीन के नीचे अधसे हुए 24 गंटा मीडिया क्रिकेट की बात कर रही अची बात है दो मिनट उनको भी दे दो ए दो मिनटर में मर हमारे मजदूनों को भी दे दो है है कि तो मेरा कैना है मीडिया में नरेंदर मोदी माट का 24 गंटे चहरा अथा ज्राता है क्यूं आता है कि नरेंद्र मोधी जी एस्टी का पैसा उधर भेजते हैं और वो नरेंद्र मोधी का चेहरा इधर दिखाते हैं कि तो यह फर्क है बाहियों और बहनों अब मैंने साफ का है राजस्तान में मारी सरकार आएगी जाती जंगरना तो हम यह आपर शुरू कर देंगे कि और दिल्नी में आएगी दिल्ली में ऐकी तो पूरा देश कंदाती जंगरना कर देंगे पिछनों को दलितों को आदि वासियों थाट साथ बता देंगे बहिया आपके आबादी कितनी है डूद का दूद पानी का पानी कर देंगे को ओ हैं नरेंदर मोधी को मुछ से जाती जंगरना का शब नी निखल सकता, इतना पैसा जा रहा है भाईयों और बेनों आपके जेब से, दुक की बात है कि आपको भी निपता लग रहा, आपको भी समझ नहीं आ रहा कि आपके जेब में से कितना पैसा अदानी की जेब में जा रहा है आपको दर्द हो रहा है आपको दुख हो रहा है आपके बच्चे बेरोज गार हैं मगर आप कारण नहीं देख पारे हो आप यह नहीं देख पारे हो कि आपकी जेब में से पैसा जब आप पेट्रोल खरीदते हो जब फरीट अब हम खरीदते हो जब आप एमर काना कहते हूं तो डोत तरीकों के सरकार होती है रही अरब पतियों की और एक किसानों की मजदूरों की दलितों की गरीबों की इन लोगों की चोटे दूका нормально और नरेंद्र मोधी जी ने आपसे कहा 15 लाग रुपर बैंक अकाउंट्ट पर लग जाएगा लग गया कोविट ईया सवरी कोरुना नरेंद्र मोधी जी ने आपको नचा दिया तो इस अशब को नचा दिया चलो भाया थाली कोवड पैल नचाँ थाओ से हैं कि जब लोग एक दूसरे के पास आते हैं कि नरेंद्र मोधी जी ने भीड में थाली बजवादी को करोना को फैला रहे हैं कि पूरा देश थाली बज़ा रहा है वहां पर टीवी पर दूसरी तर नरेंद्र मोधी जी कहते हैं ठीक है थाली नहीं काम किया बहुत सारे लो मतलब ड्रामा है आपका ध्यान कभी उधर जाएगा कभी इधर जाएगा जेव कत्रा क्या करता है जेव कत्रा भईया पहले आपका ध्यान उधर करता है तो यह उधर देख वह आपका ध्यान उधर करता है दूसरी साइट ते बंदा आके जेव काट देता है हुआ तो नरेंद्र मोदी जी का काम आपका ध्यानि-द१र-ुद्धर करने गार पीछे और धानि जेप काट देता है अ तीम है कि आप लोग क्या करते हो भय अपको कहते हैं हिंदू-虫िलम हिंदु मुस्लेम आपके ते हमुश्वर्य और नाच रही है पिछे से जेव काथिंग करिखे देखो लगे चलरहां पीछे जो काथ वह सारुख डान्स कर रहा है ओज जेव काथ यह हुरा है मैं आपको बता रहा हूं पैसा आपका है कि उसमें हपा हपाक आपका बनता है एकत्रित हो लो एक साथ खड़े हो लो सारा का सारा पैसा मिल जाएगा अब देखिए राजिस्तान में आप में से जितने भी लोग बिमार हुए यहाँ पे भीड में किसी को दिल की बिमारी हुई होगी किसी को कैंसर होगा किसी का हाथ तूटा होगा पैर तूटा होगा डाइबीटीज होगी इस भीड में आप में से किसी व्यक्टी ने इलाज के लिए एक रुपिया दिया फ्री 25 लाक रुपे दवाई फ्री फ्रैक्चर हुआ फ्री दिल में बिमारी हुई स्टेंट लगानी है फ्री कैंसर हुइ इलाज फ्री है कि सपाइदा फिछिणों को है बारा पर सेंट अबादी आधिवाचियों की देश में तो पैसा किसको जा रहा है पिछडों को जा रहा है आदिवाचियों को जा रहा है दलितों को जा रहा है गरीब जनरल कास के लोगों को जा रहा है तो सीदी से बात है आप मुझे बताओ हमारी जो स्वास्त का स्कीम है राजिस्तान में इसमें अदानी को कहां पैसा मिल रहा है यह यह एक रुपया नहीं मिल रहा हुँ हमने भोजन का धिकार दिया मंद्रेगा दिया कि जमीन अधिकरन बिल एक इसमें से मुझे पंदरा मिंट में बेहोच हो जाएगा लेड़ जाएगा पानी पिलाना बढ़ेगा तो हमारे सारे के सारे स्कीम किसानों को दलितों को अधिवासियों को पिछणों को गरीब जनरल कास के लोगों को मदद करने के स्कीम है उनके सारे के सारे स्कीम अधानी जी वाले स्कीम है मोधी जी कहते है मोधी की गैरंटी मोधी की गैरंटी मतलब अधानी की गैरंटी मोधी की गैरंटी है कि भाईया मैं आपका ध्यान बटका दूँगा और पीछे से अधानी जी जेब काट देंगे यह नरेंद्र मोधी की गैरंटी है और पूरा देश जानता है हमारी साथ गैरंटी है कॉंग्रेश पार्टी की राजिस्तान में सबसे पहले राजिस्तान के हर घर में एक महिला को दस हजार रुपैस साल के बैंक अकाउंट में सीदे पेर है एक रुपिया अधानी को नहीं इसमें से एक रुपिया अधानी को नहीं जाएगा किश जिलिंडर नरेंद्र मोधी शिकायत करते देश चौह सो और चार्सो रुपैक और गया हाइच कितने का है बाराटर उपए का कर दिए उनasta के बाद अभी तेड़ाक है इसको आप तोड़ा और बढ़ाई ए चुनाएक के बाद वो हो जाएगा एक रुप्य आदानी को नहीं हैं कि हमने अंग्रेजी स्कुलों के इण unser अंग्रेजी भी को अंग्रेजी सिखो हिंदी राजिस्तान में बात करो हंडीसे हे हिंदी कप्रyes सां में कर उपी में करऊ ऊंगर कोई विदेश का टूरिस्त darf राज एच तान में तो उसमें उससे अंग्रेजी से बात करो वियभार को वयभार करो ये लिपार को दो दो इंदुसतान नीचे हमें इसलिए हमने काioèo English shouldn A ृर स्टूड़ के लिए य हम English सरकारिया ओफिसर्स का OPS बंद कर दिया ओल्ड पेंशन स्कीम जो था हमने फिर से लागू कर दिया उसमें से एक रुपीय अधानी को नहीं जाता अगनी वी जैसे स्कीम लाते हैं अधानी को फाइदा पहुचाने के लिए हमारे युवार सुबह उठते हैं चार बजे देश की रक्षा करने के लिए उठते हैं लाकों युवार उठते थे वर्जिश करते थे आर्मी का टेस्क पास करने के लिए कि सारा बंद कर दिया क्यों बंद किया अधानी को जितने हत्यार बेचने हो वो सही है पूरा का पूरा डिफेंज सेक्टर अधानी के हाथ में वो सही है मकर अगर हमारे पिछड़े युवा दलित युवा आधिवासी युवा देश की रक्षा करना चाहते हैं कि तो वो अलाव नहीं है कि वो नहीं हो सकता है हम तो अगनीवीर स्कीम चलाएंगे कि अँगा रभाषन में नरेंटर मोधी कहते हैं अगनीवीर का फायदा क्या फायदा फायदा नुखसान है। गरीब युवाओं का नुकसान है अधानी का फाइदा है तो हर स्कीम में वह अरब पतियों की मदद करते हैं हर स्कीम में हम गरीबों की किसानों की मजदूरों की मदद करते हैं यह फरक है अब याद रखिए हमने जो भी किया है बीजेपी की सरकाराई वो सारा का सारा उठाके ले जाएंगे 25 रुपए जो आपका स्वास में हम देते हैं तो सारा अधानी को जाएगा OPS किम गाइब हो जाएगा अंग्रेजी स्कूल बंद हो जाएंगे किसान का कर्दा माफ नहीं होगा सारा का सारा फाइदा दो तीन लोगों को जाएगा नेन ये आपको लेना है कांग्रेस पार्टी को चिताइए गरीब हो की पिछणों की दलुटों की आदिवास्यों की गरीब लोगों की सरकार बनाएए फ थोटे दुखनदारों की सरकार बनाईए आप सब आए इतने प्यार से आपने मेरी बात सुनी दिल से आपका धन्यवाद करता हूं नमस्कार जैहिंद मैं